Welcome to my YouTube channel study GK by Avinash Kumar. तो आज हम लोग देखेंगे बौद्ध धर्म से रिलेटेड जीके, जो कि एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो चलिए आज देखते हैं बौद्ध धर्म से रिलेटेड जीके। तो चलिए देखते हैं बौद्ध धर्म से रिलेटेड क्वेश्चन। बौद्ध धर्म बौद्ध धर्म के संस्थापक कौन थे? तो महात्मा बुद्ध। बौद्ध धर्म के संस्थापक कौन थे? इसका आंसर हो जाएगा महात्मा बुद्ध। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, गौतम बुद्ध के बचपन का नाम क्या था? गौतम बुद्ध के बचपन का नाम क्या था? तो सिद्धार्थ गौतम। गौतम बुद्ध के बचपन का नाम क्या था? तो सिद्धार्थ गौतम। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, सिद्धार्थ का क्या अर्थ होता है? सिद्धार्थ का क्या अर्थ होता है? वह जिसकी आकांक्षा पूर्ण हो। सिद्धार्थ का क्या अर्थ होता है? वह जिसकी आकांक्षा पूर्ण हो। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, सिद्धार्थ गौतम का जन्म कब और कहाँ हुआ था? तो सिद्धार्थ गौतम का जन्म कब और कहाँ हुआ था? तो कपिल वस्तु के निकट लुम्बिनी ग्राम के आम्रकुंज में पाँच सौ तिरसठ ईसा पूर्व में हुआ था। सिद्धार्थ गौतम का जन्म कब और कहाँ हुआ था? तो कपिल वस्तु के निकट लुम्बिनी ग्राम के आम्रकुंज में पाँच सौ तिरसठ ईसा पूर्व में हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, सिद्धार्थ के माता पिता का क्या नाम था? तो सिद्धार्थ के पिता का नाम था सुदोधन और माता का नाम था माया देवी। सिद्धार्थ के माता पिता का क्या नाम था? तो सिद्धार्थ के पिता का नाम था सुदोधन और माता का नाम था माया देवी। नेक्स्ट, ये किस वंश के थे? तो शाक्य वंश के थे। गौतम बुद्ध किस वंश के थे? तो शाक्य वंश के थे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, शाक्य का क्या अर्थ होता है? तो शाक्य का अर्थ होता है सर्वशक्तिमान। शाक्य का क्या अर्थ होता है? तो सर्वशक्तिमान। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, सिद्धार्थ का लालन पालन किसके द्वारा किया गया? तो उसकी विमाता प्रभावती के द्वारा, जो उसकी मौसी भी थी। तो तो सिद्धार्थ का लालन पालन किसके द्वारा किया गया? उसकी विमाता प्रभावती के द्वारा, जो उसकी मौसी भी थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, किस ब्राह्मण ने किस ब्राह्मण ने इनका नामकरण किया? तो असित नामक ब्राह्मण ने इनका नामकरण किया था। गौतम बुद्ध का नामकरण कौन किया था? तो असित नामक ब्राह्मण। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, सिद्धार्थ की शादी किसके साथ हुई? तो यशोधरा के साथ हुई थी। सिद्धार्थ की शादी किसके साथ हुई? तो यशोधरा के साथ। नेक्स्ट क्वेश्चन, इनके पुत्र का क्या नाम था? यानी महात्मा बुद्ध के पुत्र का क्या नाम था? तो राहुल। महात्मा बुद्ध के पुत्र का क्या नाम था? राहुल। नेक्स्ट, राहुल का क्या अर्थ होता है? तो राहुल का क्या अर्थ होता है? एक और बंधन उत्पन्न होना। राहुल का अर्थ होता है एक और बंधन उत्पन्न होना।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, सिद्धार्थ का सारथी का क्या नाम था? तो छंदक। सिद्धार्थ के सारथी का क्या नाम था? छंदक। तो फ्रेंड्स यदि वीडियो अच्छा लगे तो इसे लाइक, सब्सक्राइब और शेयर जरूर करें। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, कितने वर्ष की अवस्था में सिद्धार्थ गृह त्याग किए थे? तो उनतीस वर्ष की अवस्था में इन्होंने गृह त्याग किया था। कितने वर्ष की अवस्था में सिद्धार्थ ने गृह त्याग किया था? तो उनतीस वर्ष की अवस्था में। नेक्स्ट क्वेश्चन, बौद्ध साहित्य में बुद्ध के गृह त्याग की घटना को किस नाम से जाना जाता है? तो महाभिनिष्क्रमण। बौद्ध साहित्य में बुद्ध के गृह त्याग की घटना को किस नाम से जाना जाता है? तो महाभिनिष्क्रमण के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, सिद्धार्थ सिद्धार्थ को योग की विधियों का शिक्षा किसने दी थी? तो अलार कलाम ने। सिद्धार्थ को योग की विधियों की शिक्षा किसने दी थी? तो आर आर अलार कलाम ने। सिद्धार्थ को योग की विधियों का शिक्षा किसने दिया था? तो अलार कलाम ने। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, सिद्धार्थ को वेद तथा उपनिषद की शिक्षा किसने दी? तो रुद्रक नामक गुरु ने। सिद्धार्थ को वेद तथा उपनिषद की शिक्षा किसने दी थी? तो रुद्रक नामक गुरु ने। नेक्स्ट, सिद्धार्थ को ज्ञान की प्राप्ति कहाँ हुई थी? तो गया के समीप, गया के समीप बोध गया, सॉरी गया के निकट बोध गया नामक स्थान में पीपल वृक्ष के नीचे। सिद्धार्थ को ज्ञान की प्राप्ति कहाँ हुई थी? तो गया के निकट बोध गया नामक स्थान में पीपल वृक्ष के नीचे। नेक्स्ट क्वेश्चन, गौतम बुद्ध सर्वप्रथम कहाँ उपदेश दिए थे? महात्मा बुद्ध सर्वप्रथम कहाँ उपदेश दिए थे? तो सारनाथ में ये प्रथम उपदेश दिए थे, जिसे धर्मचक्र प्रवर्तन के नाम से जाना जाता है। महात्मा बुद्ध ने अपना प्रथम उपदेश सारनाथ में दिया था, जिसे धर्मचक्र प्रवर्तन के नाम से भी जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, शाक्य मुनि के नाम से कौन जाने जाते हैं? तो महात्मा बुद्ध। शाक्य मुनि के नाम से महात्मा बुद्ध को जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, बौद्ध धर्म के मुख्य पंथ कौन कौन से हैं? तो इसके दो मुख्य पंथ हैं, महायान और हीनयान। बौद्ध धर्म के मुख्य पंथ कौन कौन से हैं? तो महायान और हीनयान। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, बौद्ध धर्म के प्रमुख अंग कौन कौन से हैं? तो तीन इसके अंग हैं, बुद्ध, संघ और धम्म। बौद्ध धर्म के प्रमुख अंग कौन कौन से हैं? तो इसके तीन अंग हैं, बुद्ध, संघ और धम्म। नेक्स्ट, बौद्ध भिक्षुओं के संगठन को, बौद्ध भिक्षुओं के संगठन को क्या कहा जाता है? तो बौद्ध संघ। बौद्ध भिक्षुओं के संगठन को क्या कहा जाता है? तो इसे बौद्ध संघ के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, बौद्ध धर्म के पूजा, बौद्ध धर्म के पूजा स्थल को क्या कहा जाता है? तो चैत्य मंडप कहा जाता है। बौद्ध धर्म के पूजा स्थल को क्या कहा जाता है? चैत्य मंडप। नेक्स्ट क्वेश्चन, अष्टांग मार्ग का पालन करने की शिक्षा किसने दी? तो महात्मा बुद्ध। अष्टांग मार्ग का पालन करने की शिक्षा किसने दी थी? तो महात्मा बुद्ध ने दी थी। अष्टांग मार्ग का पालन करने की शिक्षा किसने दी थी? तो महात्मा बुद्ध ने। नेक्स्ट क्वेश्चन, महात्मा बुद्ध ने किस मार्ग को सर्वोपरि बतलाया? तो इन्होंने मध्यम मार्ग को सर्वोपरि और आनंददायक बतलाया था। महात्मा बुद्ध ने किस मार्ग को सर्वोपरि बताया था? तो मध्यम मार्ग को सर्वोपरि और आनंददायक बताया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, बौद्ध भिक्षुक, बौद्ध भिक्षु के निवास स्थान को क्या कहा जाता है? तो विहार। इसको क्या कहा जाता है? विहार कहा जाता है। बौद्ध भिक्षु के निवास स्थान को क्या कहा जाता था? विहार। बौद्ध भिक्षु के निवास स्थान को क्या कहा जाता था? विहार कहा जाता था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, बौद्ध धर्म के प्रतीक चिन्ह क्या हैं? तो गृह त्याग का, का प्रतीक क्या है? अश्व, जन्म का कमल वसाण, ज्ञान बोधि वृक्ष यानी पीपल, और निर्वाण पद चिन्ह और मृत्यु स्तूप। बौद्ध धर्म के प्रतीक चिन्ह क्या हैं? तो गृह त्याग, अश्व, जन्म कमल वसाण, ज्ञान बोधि वृक्ष यानी पीपल, निर्वाण पद चिन्ह और मृत्यु स्तूप हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, महात्मा बुद्ध ने कितने आर्य सत्य बतलाया? महात्मा बुद्ध ने कितने आर्य सत्य बतलाए? तो उन्होंने चार आर्य सत्य बतलाया। दुख, दुख का कारण, दुख का अंत, दुख के अंत का उपाय। महात्मा बुद्ध ने कितने आर्य सत्य बतलाए? तो इन्होंने चार आर्य सत्य बतलाया। दुख, दुख का कारण, दुख का अंत, दुख के अंत का उपाय। नेक्स्ट क्वेश्चन, महात्मा बुद्ध के अष्टांगिक मार्ग कौन कौन से हैं? महात्मा बुद्ध के अष्टांगिक मार्ग कौन कौन से हैं? तो इनके अष्टांगिक मार्ग हैं, पहला सम्यक दृष्टि, सम्यक संकल्प, सम्यक वचन, सम्यक कर्म, सम्यक आजीविका, सम्यक प्रयत्न, सम्यक विचार और सम्यक ध्यान। महात्मा बुद्ध के अष्टांगिक मार्ग कौन कौन से हैं? सम्यक दृष्टि, सम्यक संकल्प, सम्यक वचन, सम्यक कर्म, सम्यक आजीविका, सम्यक प्रयत्न, सम्यक विचार और सम्यक ध्यान। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, बौद्ध साहित्य में कितने पिटक हैं? तो बौद्ध साहित्य में तीन पिटक हैं, जिसे त्रिपिटक के नाम से जाना जाता है। बौद्ध साहित्य में कुल कितने पिटक हैं? तो तीन पिटक, और इसे त्रिपिटक के नाम से जाना जाता है। और ये तीन पिटक हैं, पहला सूत्र पिटक, इसमें बुद्ध के धार्मिक विचार और वचनों का संग्रह है। सूत्र पिटक में बुद्ध के धार्मिक विचार और वचनों का संग्रह है। नेक्स्ट दूसरा जो है अभिधम्म पिटक, इसमें बौद्ध संघ के नियमों का उल्लेख मिलता है। दूसरा जो पिटक है अभिधम्म पिटक, इसमें बौद्ध संघ के नियमों का उल्लेख मिलता है। और तीसरा जो है विनय पिटक, इसमें बौद्ध दर्शन का विवेचन है। बौद्ध साहित्य में कितने पिटक हैं? तो इसमें कुल तीन पिटक हैं। पहला है सूत्र पिटक, इसमें बुद्ध के धार्मिक विचार और वचनों का संग्रह है। दूसरा है अभिधम्म पिटक, इसमें बौद्ध संघ के नियमों का उल्लेख मिलता है। और तीसरा विनय पिटक, इसमें बौद्ध दर्शन का विवेचन है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, जातक कथाएं किससे संबंधित है? तो जातक कथाएं महात्मा बुद्ध के पूर्व जन्मों की काल्पनिक कथाओं से संबंधित है। जातक कथाएं किससे संबंधित है? तो महात्मा बुद्ध के पूर्व जन्मों की काल्पनिक कथाओं से संबंधित है।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, महात्मा बुद्ध महात्मा बुद्ध अपना पहला उपदेश किस भाषा में दिए थे? पाली भाषा में। महात्मा बुद्ध ने अपना पहला उपदेश किस भाषा में दिया था? तो पाली भाषा में, मूल रूप से मगधी भाषा। महात्मा बुद्ध ने अपना पहला उपदेश किस भाषा में दिए थे? तो पाली भाषा में, मूल रूप से मगधी भाषा था। नेक्स्ट, बहुजन हिताय बहुजन सुखाय का सिद्धांत किसने दिया था? तो बुद्ध देव ने। बहुजन हिताय बहुजन सुखाय का सिद्धांत किसने दिया था? तो बुद्ध देव ने। नेक्स्ट क्वेश्चन, बौद्ध धर्म के दस शील कौन कौन से हैं? बौद्ध धर्म के दस शील कौन कौन से हैं? तो इस पहला है अहिंसा, फिर अस्तेय, सॉरी पहला अहिंसा, दूसरा सत्य, और तीसरा हो गया अस्तेय अर्थात चोरी न करना, अपरिग्रह अर्थात संग्रह न करना, ब्रह्मचर्य, नृत्य व संगीत का त्याग, सुगंधित पदार्थों का त्याग, असमय भोजन का त्याग, कोमल सैया का त्याग और कामनी व कंचन का त्याग। तो बौद्ध धर्म के दस शील कौन कौन से हैं? इसे एक बार फिर से देख लेते हैं। बौद्ध धर्म के दस शील कौन कौन से हैं? पहला अहिंसा, दूसरा सत्य, तीसरा अस्तेय अर्थात चोरी न करना, चौथा अपरिग्रह अर्थात संग्रह न करना, पांचवा ब्रह्मचर्य, छठा नृत्य व संगीत का त्याग, सातवां सुगंधित पदार्थों का त्याग, आठवां असमय भोजन का त्याग, नौवां कोमल सैया का त्याग और दसवां कामनी व कंचन का त्याग। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, संसार के परिव्राजकों का प्रथम संगठन कौन था? तो बौद्ध संघ। संसार के परिव्राजकों का प्रथम संगठन कौन था? तो बौद्ध संघ। नेक्स्ट, महात्मा बुद्ध की मृत्यु कब और कहाँ हुई? तो चार सौ तिरासी ईसा पूर्व में कुशीनगर में इनका मृत्यु हुआ था। महात्मा बुद्ध की मृत्यु कब और कहाँ हुई? तो चार सौ तिरासी ईसा पूर्व में कुशीनगर में। नेक्स्ट, बौद्ध धर्म के सर्वप्रथम अनुयायी बनने वाला कौन था? तो दो बंजारा था, तपसु और मलिक। बौद्ध धर्म के सर्वप्रथम अनुयायी बनने वाला कौन था? तो दो बंजारे थे, तपसु और मलिक। नेक्स्ट क्वेश्चन, विश्व में नारी के समानाधिकार का सर्वप्रथम प्रचारक कौन था? तो महात्मा बुद्ध के परम प्रिय शिष्य आनंद। विश्व में नारी के समानाधिकार का सर्वप्रथम प्रचारक कौन था? तो महात्मा बुद्ध के परम प्रिय शिष्य आनंद। नेक्स्ट क्वेश्चन, महात्मा बुद्ध कौन थे? तो एक धर्म सुधारक थे। महात्मा बुद्ध कौन थे? एक महान धर्म सुधारक। महात्मा बुद्ध कौन थे? एक महान धर्म सुधारक। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, बौद्ध तथा जैन धर्म में समानता किसमें है? अनिश्वरवाद। बौद्ध धर्म तथा जैन धर्म में समानता किसमें है? अनिश्वरवाद।
अब हम लोग देखेंगे इंपॉर्टेंट बौद्ध संगीति। बौद्ध संगीति के बारे में देखेंगे तो चलिए देखते हैं प्रथम बौद्ध संगीति। प्रथम बौद्ध संगीति का आयोजन चार सौ तिरासी ईसा पूर्व में हुआ था। कहाँ? राजगीर में। किसके शासनकाल में? अजातशत्रु के शासनकाल में। प्रथम बौद्ध संगति चार सौ तिरासी ईसा पूर्व में राजगिरी यानी राजगीर में अजातशत्रु के समय में हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन, द्वितीय बौद्ध संगीति का आयोजन तीन सौ तिरासी ईसा पूर्व में हुआ था और इसका स्थान था वैशाली यानी वैशाली में इसका आयोजन किया गया था। और शासनकाल किसका था? तो काला शोक, काला शोक के शासनकाल में हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन, तृतीय बौद्ध संगीति का आयोजन दो सौ पचपन ईसा पूर्व में हुआ था और ये पाटलिपुत्र यानी पटना में हुआ था। पाटलिपुत्र यानी वर्तमान में पटना उसका नाम है, वहाँ हुआ था। और किसके शासनकाल में? तो अशोक के शासनकाल में। तृतीय बौद्ध संगति का आयोजन दो सौ पचपन ईसा पूर्व में पाटलिपुत्र में अशोक के समय में हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन, चतुर्थ बौद्ध संगीति का आयोजन ईसा की प्रथम शताब्दी में हुआ था कुंडलवन यानी कश्मीर में। और किसका शासनकाल था उस समय? कनिष्क का। प्रथम बौद्ध संगीति का आयोजन चार सौ तिरासी ईसा पूर्व में राजगिरी में अजातशत्रु के शासनकाल में हुआ था। द्वितीय बौद्ध संगीति तीन सौ तिरासी ईसा पूर्व में वैशाली में कालाशोक के समय में, कालाशोक के शासनकाल में। और तृतीय बौद्ध संगीति का आयोजन दो सौ पचपन ईसा पूर्व में पाटलिपुत्र में अशोक के समय में किया गया था। और चतुर्थ बौद्ध संगीति का आयोजन ईसा की प्रथम शताब्दी में कुंडलवन कश्मीर में किया गया था और कनिष्क के शासनकाल में किया गया था। तो फ्रेंड्स, यदि वीडियो अच्छा लगे तो इसे लाइक, सब्सक्राइब और शेयर जरूर करें। वीडियो देखने के लिए थैंक यू। नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं।